इससे पहले हमने डिस्कस किया कि कीवर्ड को हमने रिसर्च करके ग्रूप में डिवाइट करना है और पेजीज के साथ असोसियेट करना है इसलिए असलिए हम डिस्कस करेंगे कि वो क्यूँ जरूरी है और वो कैसे आप कर सकते हैं इसके लिए मैं आपको मिसाल दूँगा कि लेस्पोस अगर आप कपड़े धून रहे हैं और अगर आप जेंट्स गार्मेंट लिखें और गूगल में सर्च के अंदर आपको फीमल गार्मेंट्स की पेज रैंक हो जाए तो अगर वेबसेट आपकी है और यूजर वहाँ क्लिक करके आपके पेज पे आता है तो आपके ख्याल में उसको कैसा फील होगा क्या वो आपसे बाई करेगा या वो दुबारा वेबसेट पे आएगा आपकी उसे धूंडा कुछ और उसको मिला कुछ और आपको भी वो सेल नहीं मिलेगी क्योंकि वो आपको चाहिए था कि उस कीवर्ड को आप्टिमाइज करते जो वो धूंड रहा था और उसके गेंस गाइमेंट्स का पेज था ये बड़ी कॉमन प्राब्लम है तमाम वेबसेट में और ये इसी वज़ा से होती है कि कीवर्ड सर्च जब ठीक नहीं होती आप उसको प्रॉपर आप्टिमाइज नहीं करते आप उसकी स्ट्रक्चर के साथ उसको लिंक नहीं करते तो इसी लिए ये प्राब्लम्स क्रियेट होती है और यही वज़ा है कि मैं बार-बार ये एंफेसाइज कर रहा हूँ कि हमने इसको as a primary importance, important activity लेनी है इस कीवर्ड रिसर्च को क्योंकि अगर ये गलत हो गई तो आपकी पूरी SEO गलत हो सकती है इसको मैं आपको visually दिखाना चाहूंगा, for example, आपकी mobile phone shop की website है, उसमें सबसे पहला page, home page है जिसको आपने mobile phones के against, आपने optimize किया या आपने उसको keyword group assign किया जो के mobile phone से related था उस keyword group में आपके mobile phone की prices या buy a mobile phone या mobile phone से related दूसरे keywords जो आपको लगता है कि आपके home page पर optimize होने चाहिए, आपने वो एक group उसको associate कर दिया इसी तरह से आपके mobile phone की category के under एक और category थी जो के accessories की थी, तो आप ये चाहेंगे, अगर कोई mobile phone accessories सर्च कर रहा है, तो वो कहां land करना चाहिए, जी, उसको land accessories के page पर ही करना चाहिए, अगर वो कही और land करेगा, तो उसके लिए मसला होगा, क्योंकि उसको accessories नहीं मिलेंगी, तो आप क्या करेंगे, कि आप mobile phone accessories का keyword group बनाएंगे, और उसको mobile phone accessories के page के साथ ही associate कर देंगे, जो के यही होगा, कि जब आप जब भी कोई बंदा या जब भी कोई searcher, वो keyword search करे, आपका ये वाला page optimized होना चाहिए, और ये ही वाला page rank करना चाहिए, गूगल के अपर, अब गूग तो गूगल ये समझेगा कि शाहिए दूसरा page जादा relevant है, या शाहिए पहला page जादा relevant है, जब गूगल confused रहेगा, वो आपको गलत page को rank कर सकता है, और गलत page rank करने का मतलब वही है, अगर उसने search earphones किया है, तो जाकर land कर रहा है, असेसरी सारी मांग रही थी और आप उसको स लेगे सकते हैं, for example, Apple के earphones या Samsung के earphones या different brands के आप earphones उसको thought कर सकते हैं, so ideally structure को keyword से आप कैसे optimize करेंगे, कि जब कोई Samsung सर्च करें तो Samsung के पेच पे लैंड करें, जब को iPhone सर्च करें तो iPhone के पेच पे लैंड करें, जब कोई earphone सर्च करें, तो उसको earphone के उपर ही लैंड करना च structure आपकी guarantee होती है, SEO की base अच्छी बनने की, अगर आपने ये base की गलत बना दी, अगर आपने structure ठीक ना रखा, या structure ठीक रखने के बाद अगर keyword सही तरह से optimize ना किये, तो मसला यह होगा कि आप overlap करेंगे, और यही overlap हमने avoid करना है, कि SSC's का page, mobile page के साथ overlap नहीं हो सकता, और mobile phone का page, SSC's के page के साथ overlap नहीं हो सकता, यहीं वज़ा है, कि इसको आपने बड़े गोर से और बड़े ध्यान से आपने optimize करना है, और इसलिए अगर आपको client के साथ बैठ कर, या खुद बैठ कर, अपने पूरा business का structure review करना पड़े, कि आपके business क्या है, उसकी कितनी products हैं, और उसकी keyword सेर्च करके, बारी बारी हर page के ओपर एक keyword का group assign करेंगे, और जब वो group assign हो जाएगा, तो आप make sure यह कीजिएगा, कि उसमें किसी भी तरह से overlap ना हो, और जो भी pages जिस keyword के साथ optimized हैं, वो वही रहें, क्योंकि जैसे ही आप duplicate करेंगे, या overlap करेंगे, आप Google को भी confuse करेंगे, औ आपके SEO भी डाउन हो जाएगी, आपका already competition है आपके competitors के साथ, जो कि आपके इनी keywords पर अपने वेब्सेट को पर rank करना चाहते हैं, आपने उन से जगह लेनी ही है, लेकिन ultimately जब आपके 2-3 pages एक ही keyword के ओपर optimize होंगे, तो Google confused रहेगा कि आपके कौन से page को optimize करना है, तो यही problem अ focus करें, जो कि एक page से assigned हो, और सिर्फ वो ही page उपर आए, ना कि आप multiple pages को एक ही keyword के ओपर rank करवाएं, आप हमेशा एक page के ओपर focus group रखेंगे, तो आपके SEO बड़ी बेतर हो जाएगी.